उत्राखन मुक्ति विश्र विध्याले के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमश्कार, मैं हूँ डॉक्टर पूजा भट विश्र विध्याले के ग्रह विज्यान विभाग से आज के हमारे व्याख्यान का विशय है ग्रह व्यवस्था के उत्प्रेरक तत्व शिक्षार्थियों इससे पहले के भाग में आपने जाना था कि ग्रह व्यवस्था क्या होती है और क्या क्या उसके कॉंपोनेंट्स होते हैं आज हम जानेंगे कि ग्रह व्यवस्था के उत्प्रेरक तत्व कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इन तत्वों को उत्प्रेरक तत्व क्यों कहा जा रहा है। ये तत्व उत्प्रेरग कहलाते हैं क्योंकि ये वो तत्व है जो किसी भी परसन को होम मेनेजमेंट करने के लिए मोटिवेट करते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि ये किसी भी परसन को होम मैनेजमेंट या किसी भी प्रकार की मैनेजमेंट करने के लिए प्रेड़ना देते हैं। आईए जानते हैं ये तत्व कौन-कौन से हैं। ग्रह विवस्ता के तीन उटप्रेड़क तत्व होते हैं जो है मूल्य, लक्ष और स्तर ये तीनों आपस में मिलके एक ट्राइंगल क्रियेट करते हैं जिससे हमें पता चलता है कि मूल्य, लक्ष और स्तर आपस में घनिष्ट रूप से सम्बंदित हैं लेकिन इन तीनों में जबी मूल्य सबसे दादा इंपॉर्टन्ट होता है क्योंकि मूल्य से ही लक्ष और स्तर की उत्पत्ति होती है आज किस व्याख्यान में हम जानेंगे मूल्य के विशाई में यदि हम मूल्य के शाब्दिक अर्थ के बात करें तो जो मूल्य शब्द है वो लेटन भाषा के इस शब्द का मतलब होता है उपयोगिता अथार्थ मूल्य का मतलब है किसी भी वस्तु की उपयोगिता को समझना या किसी भी वस्तु के महत्व को जानना तो इस प्रकार यह तो इसका शाब्दिक अर्थ है यदि हम अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र में किसी वस्तु की जो कीमत होती है, उसे हम मूले कहते हैं। जैसे यदि आप कहते हैं कि चीनी की कीमत 40 रुपे प्रति किलो है तो इसका मतलब यह है कि चीनी का मूले 40 रुपे है। इसी प्रकार एक कुमार द्वारा एक मिट्टी का घड़ा बनाय गया तो उसके लिए जो आपको कीमत चुकानी पड़ेगी उसे आप इसकी economic value कहेंगे यदि एक चित्रकार द्वारा इसी घड़े पे कोई चित्र बना दिया जाता है जिससे की वो घड़ा बहुत सुंदर लगने लग जाता है तो वो value इसकी aesthetic value कहलाएगी अथार वो इसका सौंदर यात्बक मूल्य कहलाएगा इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति इसी घड़े में पानी भरके अपनी प्यास बुझाता है तो उससे उसको तृप्ति मिलेगी तो उसे हम कहेंगे उसकी satisfying value तो इस प्रकार आप समझे कि जो मूल्य शब्द है वो हर परसन के लिए हर परिस्तिती में अलग-अलग हो सकता है लेकिन जो इसकी importance है वो सब के लिए equal होती है अथार मूल्य की जो ultimate aim है मूल्य का वो है संतुष्टि प्रदांग करने वाला तो इसलिए मूल्य वो चीज है जो किसी भी person को satisfy करती है किसी भी चीज के लिए मूल्य को आप यही भी समझ सकते हैं कि यह किसी भी व्यक्ति के जीवन में बहुत है important होती है यह रीड की हड़ी के समान है जो जीवन को दिशा प्रदान करती है तथा जिनके आभाव में समाज का अस्तित्वी नहीं है मूल्य की द्वारा हमारी मनुवर्तियां एवं विचारों का भी निर्मार होता है मूल्य ही हमारे behavior और सोच का आधार होते है मूल्य ऐसे विचार हैं जिने हम अपने लिए महत्वपून मानते हैं मूल्य हमारे व्यवहार को, हमारे समवात को और दूसरे के सांथ बाचीत करने के तरीके को भी नियंद्रत करते हैं मूल्य को आप समझ सकते हैं कि या तो एक नेतिक सिधान्त है या फिर विश्वास है जो एक व्यक्ति जीवन की किसी पहलू के बारे में रखता है जैसे किसी पहलू की वैल्यूज, इमानदारी, समय की पावंदी, दया, स्वास्त या अच्छी आदतें आधी हो सकती हैं इसका मतलब यह है कि वो इन सब चीज़ों को महत्व देता है, जब वो इन चीज़ों को महत्व देता है तो वो इन चीज़ों को अचीव करने के लिए पर्टिकुलर वे में बिहेव करता है। इसे प्रकार से आप ये समझ सकते हैं, जैसे कोई परसन की वेल्यू है, पंक्चुलिटी, तो उसे मेंटेन करने के लिए, वो समय की पावंद होने के लिए हर वो कोशिश करेगा, जिससे वो अपनी इस वेल्यू को मेंटेन कर सके, अब हम देखते हैं मूल्यों का वो है आंतरिक और वाद्यमूल ये वो मूल्य होते हैं जो किसी भी परसन के अंदर पाए जाते हैं जैसे कला के प्रति रुची, पारिवारिक सदस्यों के मध्य, सौहार्द, सुन्दर्ता में रुची ये सब आंतरिक मूल्य हैं आंतरिक मूल्य व्यक्ति के अंदर ही निहत होते हैं जबकि वाद्य मूल्य या फिर एक्स्टर्नल वैल्यूज वो वैल्यूज होती हैं जो इंटर्नल वैल्यूज को प्राप्त करने के लिए साधन के रूप में कारे करती हैं जैसे किसी भी कारे में दक्षता होना और कुछ मूल्य ऐसे होते हैं जो internal और external दोनों होते हैं अब हम जानेंगे मूल्यों के विशेशताएं क्या क्या होती हैं सबसे पहले हम जानते हैं जो मूल्य होते हैं वो सामाने परिस्तितियों में उत्पन्न होते हैं तथा मूल्यों में समय और स्थान और परिस्तितियों का बहुत साधा अफेक्ट पड़ता है जैसे कोई भी एक कामकारी स्त्री है तो वो as a wife, as a mother, as a employee उसके हर जगे अलग-अलग values होंगी और वो उन values को पूरा करने के लिए जो अपने उत्तरदाइत्व हैं उनका निर्धारन करती है तो इस तब समझ सकते हैं कि हर परिस्तिती में हर व्यक्ति अलग-अलग मूल्यों को शो करता है और accordingly वो बिहेव भी करता है मूल्य भौतिक रूप से तो नहीं मापे जा सकते हैं परन्तु गुणात्मक रूप से इनको मापा जा सकता है जैसे कि आप कह सकते हैं कोई भी चीज अच्छी, बुरी, बहुत अच्छी या बेकार हो सकती है और ऐसा भी नहीं है कि मूल्य हमेशे पॉजिटिव ही होते हैं क्योंकि आप एक सोसाइटी में रहते हैं जहां बहुत सारे लोग होते हैं तो उनमें आपस में सामाजिक रूप से या फिर वेचारिक मदभेग हो सकते हैं तो इस तरीके से मूल्य धनात्मक और अनात्मक दोनों हो सकते हैं तो और ये कहना तारकिक होगा कि कोई भी परसन फ्री है किसी भी वेल्यूस को अडॉप करने के लिए ये परसन बिल्कुल स्वतंत्र है चाहे वो पॉजिटिव वेल्यूस को अपनाए चाहे वो नेगेटिव वेल्यूस को अपनाए जैसे कि इमपैथी है इमपैथी एक पॉजिटिव वेल्यू है लेकिन किसी किसी व्यक्ति में इमपैथी की फेलिंग नहीं भी हो सकती है तो क्योंकि वो चीज उसके लिए important नहीं है तो वो उस value को adopt नहीं करेगा या फिर आप ऐसा समझ सकते हैं कि कोई भी person, society में किस प्रकार से behave कर रहा है वो उसके लिए कोई भी value adopt कर सकता है वो positive या फिर negative दोनों हो सकती है मुल्य हमारी संस्कृति का प्रतिबिम्ब है मुल्यों से ही किसी भी परिवार के विशय में इतिहास, समय या काल आदी को पहचाना जा सकता है इसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं जैसे कि हम उत्राखंट के निवासी हैं तो हमारी जो संस्कृति है, हमारा कल्चर है, वो हमारे कॉस्ट्यूम में, वो हमारी आर्ट में टिपिट होता है तो इस तरीके से जो हमारी वेल्यूस है, वो हमारी संस्कृति को भी बताती है, हमारी फैमली हिस्ट्री को बताती है और time period को भी वो show करती है मूली सामाजिक भी होते है और पारिवारिक भी होते है लेकिन इसके अलावा मूली व्यक्तिगत भी होते है सामाजिक मूली मतलब आपने society में किस प्रकार से behave करना है पारिवारिक मूली की परिवार में सौहार्द बनाय रखने के लिए आप किस प्रकार से behave कर रहे हैं वो आपकी पारिवारिक value है लेकिन कुछ values ऐसी होती है जो किसी भी व्यक्ति की personal होती है जैसे किसी भी जैसे मैं आपको बताया कि fitness personal value है या फिए punctuality personal value है तो यह सब person की व्यक्तिगत values होती है values होती हैं जो हमारे व्यक्तित्व के निर्वान में योगदान प्रदान करती है मूल्य किसी भी कारे को करने की प्रेणना देते हैं सांती सांत ये हमारे प्रत प्रदर्शक होते हैं और हमारे लिए एक ये निर्देशक का कारे भी करते हैं मूल्य स्थाई और स्थाई दोनों प्रकार के हो सकते हैं स्थाई मूल्यों में परिवर्तन नहीं होता है और यदि कोई परिवर्तन होता भी है तो वो स्पष्ट रूप से दिखाई देता है जैसे कि धन, संपत्य और प्रतिष्ठा में कोई परिवर्तन दिखाई देता है और अस्थाई जो values होती है उनमें जो परिवर्तन होता है बहुती धीमिगती से होता है और वो स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं पड़ता है जैसे कि खान-पान की आदत हैं, घर-खर्च का आपका पैटर्न क्या है इन सब आदतों में जो परिवर्तन है वो इसका example है और overall जो इसकी विशेष्टा है मूल्य की वो ये है कि इनका जो उद्देश है वो संतुष्टी ब्रदान करना होता है और मूल्य स्वयम विक्सित किये जा सकते हैं क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि कोई भी person free है किसी प्रकार की values को adopt करने के लिए तो मूल्य जो है आप खुद विक्सित करते हैं चाहे वो आप किसी को देख के करें या कहीं से सीख के करें या फिर आप किसी को imitate करके कुछ values को आप सीखें मूल्यों में तीर्विता भी पाई जाती है जो की हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग होती है इसका मतलब यह है कि मूल्यों में intensity होती है जैसे माना किसी की जो value है वो love या affection है तो जो उसकी intensity है वो कम जादा हो सकती है हर परसन के लिए यह intensity अलग-अलग होगी हम बात करते हैं कि मूल्यों के शोत क्या है आप मूल्य कहां से लेते हैं सबसे पहला है परिवार क्योंकि परिवार ही किसी भी बच्चे की प्रात्मिक पाथशाला कहीं जा सकती है तो सबसे पहले कोई भी बच्चा एकोई भी व्यक्ति अपने परिवार से ही values को ग्रहन करता है जैसे ही बच्चा थोड़ा बढ़ा होता है तो वो बहार निकलता है बहार निकलके उसके मित्रवंते हैं तो वो मित्रों से values लेता है फिर वो बच्चा स्कूल जाने लगता है तो स्कूल में as a student वो बहुत कुछ सीखता है और इसमें जो teachers हैं वो भी बहुत important role play करते हैं बच्चे को values देने में इसके लावा जब बच्चा एक micro environment से फिर एक macro environment यानि समोदाय या फिर समाज में आता है तो वहां से भी वो बहुत सारे मूल्यों को लेता है इसके अलावा मीडिया भी मूल्य ग्रहन करने का एक शोत है मीडिया वो print मीडिया, electronic मीडिया, किसी प्रकार का मीडिया हो सकता है जहां से कोई भी व्यक्ति मूल्यों को ग्रहन करता है रिष्टेदारों के द्वारा भी मूल्यों को ग्रहन किया जा सकता है इसके अलावा बहुत सारे organizations हैं जिनके द्वारा व्यक्ति किसी भी मूल्यों को ग्रहन करता है या फिर सीखता है इसके अलावा धर्म, इतियास और पुस्तक हैं अन्य शोत हैं जहां से कोई भी व्यक्ति मूल्यों को सीखता है अब हम बात करेंगे मूल्य अधिक्रहन तो इसके जो steps हैं वो निम्न हैं सबसे पहले है विकल्पों का chain मूल्य अधिक्रहन में सबसे पहले आता है आपने विकल्पों का chain करना है विकल्पों का चैन करते टाइम आपने सबसे important देखना है कि उसका term क्या है तो आपने दीरकालीन प्रासमिक्ता को प्राथमिक्ता देनी है तो कोई भी जो value होती है जो दीरकालीन होंगी वो ज़ादा अच्छी होती है rather than अल्पकालिक क्योंकि अल्पावधी के लिए जो values होती है या अल्पावधी वाले values को आप select करते हैं तो वो आपको संतुष्टी प्रदान करने में उतने जादा सफर नहीं होते हैं दूसरा है व्यक्तिगत स्वतिन्ता मूल्यों के चैन का सरवाधिक प्रभाव उस व्यक्ति पर ही पड़ता है जो मूल्यों को select कर रहा है तो इसलिए जब भी किसी व्यक्तिने मूल्यों को select करना है तो उसे बिना किसी के दबाव में आए बिना ही मूल्यों को select करना है तो आपने किसी से भी influence हुए बिना values को select करना है तो अस्वतंत्र होके मूल्यों का chain करना अतियाविश्यक है अगला है मूल्यों का समर्थन स्वयम द्वारा स्थो समझ कर चुने गए मूल्यों का समर्थन करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को इससे आपका खुद पर विश्वास बना रहेगा और जो आपको जो मूल्य है उसको भी समर्थन मिलेगा अगला है मूल्यों का निश्पाधन मूल्यों का chain करना ही मात्री सफलता की guarantee नहीं है आपने मूल्यों का क्रियान वैन भी करना चाहिए जिससे इसका मतलब ये है कि जब कोई भी person उन values को adopt कर ले रहा है तो उसके behavior में उसके काम में भी वो मूल्य दिखने चाहिए तो ये था मूल्यों के विशाय में अगले व्यक्षान में हम जानेंगे लक्ष के विशाय में धन्यवाद